Time is about nine forty seven और फिन निफ्टी में ट्रेड चल रहा है। थोड़ी सी क्वांटिटी कम है, जनरली वन थाउजेंड होती है, हाफ क्वांटिटी दो हज़ार की, बट मार्जिन हेजेस नहीं बाय करनी थी मेरे को, मार्जिन कम तो मैंने एट फोर्टी एट फोर्टी कर ली। ठीक है, वी आर अप अराउंड, ये ऐड कर दो इसके अंदर सिक्सटी एट हंड्रेड। तो धीरे धीरे करके डी के आ रहा है, बट uh, कोई क्रेजी प्राइस मूवमेंट नहीं आ रही। वो ट्रेडर्स जो हैं वो बिल्कुल सेफ, अब बिल्कुल सेफ फील कर रहे हैं हर डाउन मूव में, और प्रीमियम अपना धीरे धीरे डी के हो रहा है, जो कि एक अच्छा मूव है। ठीक है, मार्केट ऐसी चलती रहे तो मेरे हिसाब से यहाँ से पाँच सात पॉइंट और आने को हैं। आने को तो यहाँ से लगभग दस पॉइंट भी और आ सकते हैं, बट मैं दस पॉइंट तक ओपन रखूँगा नहीं रिस्क। मैं इसको ट्रेल करना शुरू कर दूंगा अराउंड एट नाइन के के, जब मेरे दस पॉइंट इकट्ठे हो जाएंगे। मंडेज़ को मैं बहुत ही ज़्यादा लाइट ट्रेड करता हूँ, एक्सट्रीमली लाइट, क्योंकि मंडेज़ मेरे लिए सबसे बेकार दिन होते हैं। मेजॉरिटी ऑफ my मतलब पी एन एल मंडे अच्छा नहीं होता। अब रिसेंटली बढ़िया जाने गए हैं जब से मैंने स्लो लाइट ट्रेडिंग करनी शुरू करी है मंडेज़ को, क्योंकि मंडेज़ को इंसान ज़्यादा ओवर ट्रेड कर लेता है दो दिन की छुट्टी के बाद, इसीलिए मैं मंडेज़ को लाइट ट्रेड करता हूँ। तो ठीक है, बाकी मैं आपको अपडेट करता हूँ। पहली ट्रेड जो डाली थी वो डाली थी एटीन सिक्स हंड्रेड नाइनटीन थाउजेंड, और जैसे जैसे मार्केट नीचे आती रही मैं इस वाली कॉल को नीचे शिफ्ट कर गया एटीन नाइन फिफ्टी पे। उसके अलावा कोई एडजस्टमेंट कुछ भी नहीं करा, देख रहे हो आपकी स्क्रीन के आगे सब कुछ, राइट। तो छः सौ क्यों, कोई ये पूछना चाहे तो आ देता हूँ छः सौ क्यों। ये, ये बनेगा एटीन सिक्स हंड्रेड वाला लेवल, ठीक है, जो हमारी अपनी ये वाली ओपन थी वेडनेसडे का जो लो था, ठीक है। और हाई तो अपना यही जहाँ से आज रिजेक्शन आई है सुबह सुबह इंस्टेंट, तो ये रेंज है इतनी बड़ी, ठीक है भाई। इसके बीच में आराम आराम से आराम आराम चलती रहे, अपना काम हो जाएगा। चलो बाकी मैं आपको अपडेट करता हूँ जैसे भी होगा। Currently running at seven point five K और टाइम is about two fifteen, और uh, मेरा ट्रेड सुबह दस बजे ही बंद हो गया था, राइट। तो इंट्राडे पे we close at about seven thousand, और अगर आप देखो तो ट्रेड बंद हो चुका है यहाँ पर, ठीक है, दस बजे। क्यों बंद हुआ था मैं एग्जैक्ट रीजनिंग बताता हूँ आपको। अगर आप ये डाउन मूव देखो, ठीक है, ये बैक टू बैक इकट्ठा आया था और इसमें पूरी पुट्स जो थी वो बहुत ही ज़्यादा मैसिवली स्पाइक हो गई थी। जैसे एटीन फाइव फिफ्टी की पुट पे भी अगर हम जाएंगे <clears throat> तो देखो यहाँ से it went from fourteen to thirty two, thirty two, ठीक है, तो ऑलमोस्ट डबल हो गई थी पुट्स, लगभग दो सौ तीन सौ पॉइंट दूर की पुट्स, ठीक है, सिक्स हंड्रेड से सिक्स सेवेंटी से, तो लगभग दो सौ पॉइंट की जो पुट थी वो भी डबल हो गई थी, ठीक है, इतना तेज था ये एक्शन। तो यहाँ पे मेरा ट्रेलिंग एसएल हिट हुआ और मैंने एग्जिट ले ली। अब देखो भाई, मेरे को पता है कई लोग कहेंगे यार आप भाई आप ट्रेड में बैठे रहते तो आपको यहाँ से इस पूरे साइडवेज वाले मूव में आपको पाँच सात पॉइंट आठ पॉइंट और मिल जाते। लेकिन मुझे ये बताओ कि आपको कैसे पता ये मूव आएगा? ये तो आप ट्रेड ख़त्म होने के बाद बता पा रहे हो ना, ट्रेड से पहले तो आपको नहीं पता था, ठीक है। आपको तो नहीं पता मार्केट यहाँ से गिरेगी, यहाँ से फ्लैट होके फिर ब्रेक डाउन देगी या फिर रिवर्स करेगी, ये तो किसी को भी नहीं पता होता ना, राइट। आप जितना मर्जी सोच लो कि मेरा एनालिसिस था ये था, भाई मैं हमेशा ट्रेल करता हूँ, specially on Mondays aggressively trail करता हूँ मंडेज को। और मैंने शुरू होने से पहले ही बोला था कि मंडे का दिन तो मैं भागने की तैयारी में होता हूँ, बस जो बन जाए मेरे लिए बहुत अच्छा होता है, वेल एंड गुड, क्योंकि मंडेज मेरे लिए हमेशा बुरे रहे हैं। क्योंकि ऑन अ पर्सनल लेवल मेरे को मेरी साइकोलॉजी पता है मंडे को सही नहीं रहती, मैं कभी अच्छा ट्रेड नहीं कर पाता। तो और स्पेशली अगर मैं प्रॉफिट में जाके माइनस में जाऊँगा ना, तो वो चीज़ मेरे को अगले दिन भी इफेक्ट करेगी। जब एक्सपायरी है, जब मुझे पूरा फोकस चाहिए, मैं फुल रिस्क लेके ट्रेड करता हूँ और अच्छा ट्रेड करना होता है। तो मैं जनरली ट्राई करता हूँ कि मंडे को जो बने ओके है। प्लस दूसरा पॉइंट, फिन निफ्टी। फिन निफ्टी से थोड़ा सा बच के रहता हूँ मैं, क्योंकि मेरे को फिन निफ्टी से थोड़ी सी इरिटेशन है। इसमें जो इसकी जो प्रीमियम है ना, ये बड़ी तेज़ इधर उधर हो जाते हैं। निफ्टी में इतनी प्रॉब्लम नहीं आती, निफ्टी में आपकी एडजस्टमेंट आपके काम आती है, बट फिन निफ्टी में तो कई बार एडजस्ट करने का, देखो अगर मैं आपको ये मूव दिखाऊँ ना, यहाँ पर आप अगर कॉल को नीचे लाओगे और ये जो अप मूव आएगा, इसमें कॉल वापस डबल हो गई। और ये जो फीलिंग होती है ना, जो एडजस्ट करने के बाद बैकफायर कर जाती है, ये बहुत गंदी होती है। इसमें इंसान को और डबल गुस्सा आता है। तो ऐसे सिनेरियो से स्पेशली फिन निफ्टी में मैं दूर रहता हूँ। मेरे को अपना निफ्टी बढ़िया लगता है। फिन निफ्टी जब तक है, जब तक और थोड़ा सा स्टेबल नहीं हो जाता, तब तक मैं ऐसे ही ट्रेड करूँगा। मेरे लिए थोड़े थोड़े पैसे इनफ है। ये मेरी साइकोलॉजी है, मेरे हिसाब से मेरे को काम करता है। आप अपना ढूंढो, आपको क्या बढ़िया लगता है, आपके लिए क्या काम करता है, राइट। जो आपके लिए काम करे वो बेस्ट है।